Welcome to so guys, G news BBK हमेशा सच का साथ यूट्यूब प्लेटफार्म पर आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ और इस वक्त आप देख सकते हैं आप मूंगी की फसल देखिए ज़रा, काफ़ी अच्छी बारिश हुई है यहाँ पर राजस्थान में। मूंगी की फसल किस तरह से बोई हुई अभी निकल रही है, काफ़ी अच्छी निकल जाएगी। और पास में जहाँ आप हरियाली देख रहे हैं, मैं जूम करके दिखा रहा हूँ, ये मूंगी निकल चुकी है। उसके फिर अगली साइड नरमा लगा हुआ है। नरमे की फसल अच्छी है। पिछले साल सुंडी पड़ गई थी नरमे में, लेकिन अब कुछ हद तक काफ़ी सही है। ज़्यादातर लोगों ने अभी नरमे की बुआई नहीं की। यहाँ पर दिखाता हूँ मैं आपको, देखिए ज़रा। और साथ में मैं आपको ये दिखाऊंगा कि यहाँ पर देसी तरह का जीवन किस तरह से यापन कर रहे हैं लोग, अपने घर में किस तरह से बैठे हुए हैं, किस तरह से देसी खाना बनाया जा रहा है। देखिए ज़रा, ये देखिए, ये राजस्थान का ये अपने हाथों से बनाया गया है। ये देखिए, ये इस तरह से, जिस तरह से ये कच्ची मिट्टी से, ये देखिए, ये तंदूर पे Desi tadka लगाया जा रहा है। देखिए राजस्थान में अपने घरों में लोग देखिए। और सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहूँगा, यहाँ की ब्यूटी देखिए, कितना अच्छा मौसम हो रखा है यहाँ पर। बारिश पड़ने के बाद काफ़ी अच्छी ठंडी हवा चल रही है। और ये देखिए, ये आलू और बड़ी की सब्ज़ी और ये तड़का पकाया जा रहा है यहाँ पर देसी तरीके से। देखो, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। हम आपको हर तरह की इंफॉर्मेशन न्यूज़ अपने चैनल पर प्रोवाइड करवाते रहेंगे। और सूरज देखिए ढलता जा रहा है, कितना सुंदर दृश्य है, देखिए ज़रा। और यहाँ पर आलू और बड़ी की सब्ज़ी का तड़का, Desi tadka, वाह क्या बात है, मुंह में पानी आ गया होगा आपके। और ये अब आलू डाले जाएंगे, वाह क्या बात है, खाने में कितना मज़ा आएगा इसको। और ये देखिए देसी ककड़ी, खेत की तोड़ी हुई ताज़ी ककड़ी सब्जी के लिए।
देखिए कितना सुंदर दृश्य है यहाँ पर बारिश होने के बाद। ये सारा एरिया देख सकते हैं आप, कहीं फसल बिजी हुई है और कहीं नहीं, बारिश पे डिपेंड होता है यहाँ पर। और यहाँ कपड़े सुखाए गए हैं देसी तरीके से बांधकर, एक तार को, रस्सी को बांधकर। मैं थोड़ा काफ़ी अच्छा यहाँ पर आने के बाद फील हो रहा है, कितनी ठंडी हवा चल रही है। और अभी आपको फसल की तरफ लेके चलता हूँ मैं। ये देखिए मूंगी की फसल, मूंगी की दाल तो खाते ही होंगे आप। अभी हम दिखाते हैं कि उसका पौधा कैसा होता है, मूंगी की दाल का पौधा कैसा होता है और किस तरह से वो बढ़ता है, फिर फली लगती है उसके बाद। देखिए हवा काफ़ी ज़्यादा चल रही है। देखिए ये मूंगी का पौधा, ये देखिए किस तरह से। जो शहर वाले लोग हैं प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। हम आपको फसल दिखा रहे हैं राजस्थान में कितनी बढ़िया तरीके से आज बारिश हुई है और बारिश के दौरान काफ़ी राहत मिली है। पानी की शॉर्टेज थी और अभी पानी लगते ही देखिए कैसे खिल चुकी है ये फसल, मूंगी की फसल। और सामने आप देख रहे हैं इससे बड़ी जो खड़ी है वो नरमे की फसल है। नरमे की फसल भी काफ़ी अच्छी है और जितना पानी लगेगा फसल उतनी ही ज़्यादा होती रहेगी। देखिए नरमा, जिसको हम कॉटन बोल देते हैं, cotton ki phsal. ये देखिए मूंगी किस तरह से अपनी ग्रोथ बढ़ा रही है, बढ़ रहा है, मतलब इसका पौधे की ग्रोथ हो रही है। यहाँ पर देख सकते हैं आप किस तरह से इतने बड़े बड़े ये खोदा गया है, किस तरह से ट्रैक्टर्स द्वारा। यहाँ पर जैसे ट्रैक्टर ने हल डाला हुआ है तो उसके दौरान अभी ये पानी, बारिश हुई है, बारिश से ऊपर सुहागा डाला जाएगा तो फिर इसको मतलब ये जो इतने मोटे मोटे ये देख सकते हैं, ये कितना बड़ा इसका साइज़ देखिए। अभी जब सुहागा आएगा, इसको दबाया जाएगा तो ये बिल्कुल समतल हो जाएगा, यहाँ पर फसल बीजी जाएगी। काफ़ी ज़्यादा खाली पड़ा हुआ है यहाँ पर देखिए। अगर बात की जाए तो कम से कम एक मुरबा 25 एकड़ ज़मीन खाली पड़ी हुई है लोगों की। और ये देखिएगा नरमा, क्या बात है, कितनी अच्छी फसल है, देख के रूह खुश होती है। और शहर वालों को मैं दिखा देना चाह रहा हूँ जो भी है, देखिए नरमे की फसल, ये ग्रोथ कितनी अच्छी है इस पौधे की। ये कॉटन का पेड़ है, सॉरी पौधा। और ये लगभग किस तरह से खड़े हुए हैं देखिए, काफ़ी बढ़िया खिल रहे हैं पौधे। अगर बात की जाए तो किसान भाइयों के लिए भी मैं दिखा देना चाह रहा हूँ, अभी इसे फुल गुड्डी आ गई है, जैसे कि कॉटन जिसमें पैदा होती है। ये देखिए छोटा सा पौधा है और इस पे ही फुल गुड्डी आ गई है, जिससे कॉटन निकलती है। देखिए अभी काफ़ी छोटी हाइट है, लेकिन फिर भी फुल गुड्डी पे आ चुका है नरमा। हो सकता है अगले महीने तक ये फल एक बार झड़ के दोबारा से लगे इस पर फल, फिर उसके बाद कॉटन उतरना शुरू हो जाएगी इस पे से। लगभग यहाँ पर देख सकते हैं 2 से 3 एकड़ ज़मीन में नरमा लगाया गया है। और इस तरफ देखें तो मूंगी की फसल, जो दाल होती है मूंगी की दाल, हरी mung ki daal, वो लगाई गई है। और वो देखिए जहाँ से मैं अभी आया था, ये घर कितना अच्छा घर है और देसी तरीके से यहाँ पर खाना बनाया जा रहा है तंदूर पे। और आइए आपको वापस लिए चलते हैं। देखिए ये वो है, इसे खाला, सॉरी माफ़ी चाहूँगा, इसे खाला बोलते हैं। जब पानी खेतों में लगाया जाता है, इसी के अंदर से पानी इस फसल को दिया जाता है। ये देखिए काफ़ी अच्छा महसूस हो रहा है हमें, काफ़ी ठंडी हवा चल रही है। आज बारिश हुई है, काफ़ी अच्छी बारिश हुई है और किसानों को इस चीज़ का काफ़ी इजाफा होगा। जो फसलें नहीं बीज पाए या पानी लगने के बाद अब वो फसलें अच्छी भी होंगी और बुआई भी हो जाएगी। अभी टाइम पड़ा है मूंगी की बुआई का। अभी लगभग ये देखिए ज़मीन बताया था अभी आपको, कम से कम एक मुरबा ज़मीन खाली पड़ी है और जैसा ही अब इसकी vbijai कर दी जाएगी। ये देखिए काफ़ी अच्छा दृश्य है शाम का। ये देखिए आटा गूंदा जा रहा है, फिर इसे पकाया जाएगा तंदूर पर, रोटी ताज़ी ताज़ी रोटी पकाई जाएगी। देखिए आटा देखिए गूंदा जा रहा है हाथों से, रियल लाइफ। देखिए यहाँ पर पेड़ लगाए गए हैं काफ़ी। गाँवों में भी ये मुहिम है कि पेड़, ज़्यादातर पेड़ लगाए जाएं। इतनी जगह में देखिए कितने सारे पेड़, काफ़ी मतलब मैं सबसे कहूँगा कि पेड़ लगाए, हर बंदा एक अपने घर में पेड़ लगाए। देखिए कितने सारे पेड़ हैं, थोड़ी सी जगह में काफ़ी पेड़ लगाए गए हैं यहाँ पर।
वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि हम आपको इस तरह की और ज़्यादा वीडियो इन्फॉर्मेशन दे सकें, अपने चैनल के माध्यम से आपको इन्फॉर्मेशन दे सकें। और ये देखिए यहाँ पर पानी को स्टोर किया गया है, जो पानी यूज़ के लिए लेते हैं, पानी पीने के लिए, नहाने के लिए। तो जब नहर आती है, देखिए इधर से पानी आता है, इस खाले से पानी आता है और यहाँ से पानी चलता चलता यहाँ पर जाता है। जब भर जाता है तो इसके यहाँ से देखिए इंटर होकर तो इस डिग्गी के अंदर जो खोदी गई है, ये डिग्गी के अंदर पानी स्टोर हो जाता है। देखिए अभी काफ़ी पानी पड़ा है इसके अंदर, ऊपर से इससे ढक दिया जाता है। जब पानी भर जाता है तो फिर खेत में सीधा पानी छोड़ दिया जाता है। देखिए तंदूर पर रोटी किस तरह से लगाई जाएगी। छोटा सा तंदूर है, क्या बात है। ये देखिए देसी खाना। आप हर रोज़ इसी तरह से खाना बनाते हो?
हाँ जी, रोज का ही हमारा यही काम है, खेती बाड़ी का काम है।
और ये
खेती बाड़ी का काम करते हैं, जल्दी खाना बन जाता है इस पे सुबह शाम।
सब्जी भी इसी पे बनाते हो
हाँ जी, दाल सब्जी भी इसी पे बनाते हैं, खाना भी इसी पे बनाते हैं।
तो काफ़ी अच्छा लगता होगा खाना।
हाँ जी, कड़क कड़क गरम गरम रोटी, ताज़ा फुल्का।
वाह क्या बात है। आज तो हम भी इस लजीज पकवान का आनंद लेंगे। ये रोटी देखिए कैसी बनकर आई है, रोटी देखिए क्या बात है। देखिए
लाई लगा।
गरम गरम और कुड़क रोटी सब्जी में अभी परोसी जाएगी। रोटी पकाई जा रही है, ये देखिए रोटी निकाली गई है। अब अरे देखिए, ये देखो कितनी कुड़क गरम रोटी, क्या बात है।